दोस्तों, कौन कहता है कि सोशल मीडिया से बदलाव नहीं आता है? पिछले दिनों बहुजन वर्गों के टीचर्स कर्मचारियों पर अनुचित तरीके से कार्रवाई करने, उनका मजाक बनाने वाले एक डीएम पर जब सोशल मीडिया में सवाल उठा तो न सिर्फ उन्हें सफाई देनी पड़ी बल्कि निलंबन का आदेश भी उन्हें वापस लेना पड़ा। कुछ ऐसा ही असर अब बहुजन समाज के लोगों और उनके विचार करने के तरीके पर भी नजर आ रहा है। एक छोटे से गांव में गांव वालों ने RSS के प्रचारक को भगा दिया। ये वीडियो देखिए।
देश जो ऊंचाई पर जा रहा है, जो शक्ति में दिखाई दे रहा है, दुनिया के लोग इसको मानते हैं, उस पर अपने को ज्यादा खुश नहीं होना है। अभी बहुत काम करना है अपने को, और बहुत काम करेंगे तो ये भारत देश ऊपर उठ के और वापस अपने विश्व गुरु सिंहासन पर भारत माता आरूढ़ होगी। अभी अपने आंखों के सामने अपन जो देख रहे हैं परिवर्तन, मैं कह रहा हूं कि उनसे अभी खुश नहीं होना है, अभी अपने को और मेहनत करनी है और और मेहनत करके अपने इस देश को ऊपर लेके जाना है।
वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि ये गांव में कुछ लोगों को इकट्ठा कर उनके सामने खाकी पैंट पहना एक व्यक्ति कह रहा है कि हमें अभी बहुत काम करना है, बहुत काम करेंगे तो भारत देश ऊपर उठकर विश्वगुरु के सिंहासन पर भारत माता आरूढ़ होगी। जो परिवर्तन हम देख रहे हैं उससे अभी खुश नहीं होना है, और मेहनत करनी है और मेहनत करके अपने देश को ऊपर ले जाना है। यहां तक तो सब ठीक था, लेकिन जब खाकी पैंटधारी उस व्यक्ति ने आगे जो बात कही, उन ग्रामीणों को जो समझाना शुरू किया तो मामला बिगड़ गया।
अब ये जो झंडा है इसको हम बोलते हैं परम पवित्र भगवा ध्वज।
अरे भाई जा, चल जा चल।
ऐसा झंडा हम राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, आपने नाम सुना है ना, ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS जिसको बोलते हैं, अखबारों में, टीवी पे, मोबाइल पर हम खूब देखते हैं। ये एक संस्था है और ये संस्था जो हिंदू समाज है, उस हिंदू समाज में हिंदू समाज का संगठन करने के लिए ये संस्था है। इसको बोलते हैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक। अपन जानते सब हैं, लेकिन
हाँ ना वो।
हाँ अच्छा नहीं तो पैसा अभी ऐसे
तो यहाँ पे समरसता की बात हो मेरी, हिंदू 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 क्या वो
आप तो बोल रहे हैं अम्बेडकर से हैं ये, ऐसे क्यों बड़े लगाते हो आप?
वो देश के नागरिक नहीं है क्या?
नहीं, समरसता की बात
रहने दो।
ये ध्वज उतार ले तो फिर अपन बात करते
नहीं, कोई बात नहीं, उतारना जरूरी नहीं है।
नहीं, समरसता के लिए काम कर रहे हैं।
समरसता हम जानते कैसे करना, हम कर लेंगे, ठीक है।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। बस इतना बोलते ही लोग उठकर जाने लगे। लोगों ने कहा आप ये RSS और ये झंडा हमको मत बताओ, देश की बात करो। और एक एक करके ग्रामीण उठने लगे। खाकी पैंट वाले प्रचारक अवाक होकर देखते रहे। लोगों ने कहा तुम हमको हिंदू कहते हो लेकिन समान नहीं मानते। RSS प्रचारक ने कहा ठीक है, हम ये झंडा उतार कर बात कर लेते हैं। लोगों ने कहा ध्वज उतारो या ना उतारो, आपकी बात हमको नहीं सुननी है। प्रचारक ने कहा हम समरसता की बात करेंगे। लोगों ने कहा RSS किस तरह की समरसता करता है हमको पता है। और लोग उठकर चलते बने।
नहीं, अभी देखो, अभी क्या है कि कुछ हमको तो समझाओगे ना, ताकि हम अगर में तो हमको भी तो क्यों गलत तो नहीं करा। अभी अपन बात करते हैं।
चलो उठाओ उठाओ जाओ न के लियो साइड। जाओ उठाओ, थोड़ा कौन थारो उठाओ, ये पहले आए चलो।
तो ये स्थिति है दोस्तों, ये सोशल मीडिया की वजह से आई है, ये ऐसे ही नहीं है। ग्रामीणों में अब ये जागरूकता आप देख सकते हैं कि किस तरह से एक व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति अगर वहां जाता है और उन्हें अगर वो बनाने की कोशिश करता है, अपनी बात मनवाने की या समझाने की या दूसरी तरह से उनको पटाने की कोशिश करता है, तो अब ये सब कुछ आसान नहीं रहा। अब ये मीडिया का ज़माना है, ख़ास तौर से सोशल मीडिया का ज़माना है, और ऐसे में अब जो बहुजन वर्ग है वो भी अब इन चीज़ों को समझने लगा है। और इस तरह से RSS के एक व्यक्ति, एक प्रचारक को गांव से भगा देना या वहां से उसकी सभा का बहिष्कार करना, ये इस बात को दर्शाता है कि अब धीरे धीरे जागरूकता आने लगी है।